हाई फ्रेंज इस दिपांचली और विल्कम टू माई चैनल स्वाद बिंगॉल आप सभी को स्वागत है मेरे चैनल पे और आप सभी को महा शिवरात्री की हार्दिक सुभेच्चा शिवरात्री के अफसर पे एक छोटा सा ब्लॉग बनाया है होफिली आप सभी को अच्छा लगेगा तो चलिए देखते हैं कैसे मैंने सेलिबरेट किया है महा शिवरात्री अज सबसे पहले तो सुबह सुबह मैं पूजा का फूल और प्रशाद ले आई इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो फूल है इसे कहते हैं आकंदो फूल और अकलेपा माना जाता है इसके बिना और बेल पत्ते के बिना शिव पूजा असंपुर्न है तो इसी से मैं एक छोटा सा माला बना लोगी शिव जी के लिए और इसके साथ ही साथ ये है हमारा बेल पत्ता जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ये पूजा के लिए इसके साथ आप कोई भी प्रकार के सफेद फूल प्रयोग कर सकते हैं तो चलिए शिरू करते हैं हमारी आज की पूजा यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक पीतल का कलश लिया है और इसे पानी से भर दिया है इसी में मैं दूद भी डाल दूगी एक चमच शक्कर डालूगी एक चमच हनी डालूगी एक चमच दही डालूगी और एक चमच घी डालूगी इसी प्रकार हम पंचामृत बना लेंगे और इसी पंचामित से हम शिव जी का अभिशेक करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं शिव अभिशेक While doing the अभिशेक, it's very important you should chant the mantra Om Namas Shivaya It's a very powerful mantra अब जैसे ये mantra जाप करेंगे, instantly एक power feel कर पाएंगे, एक energy feel कर पाएंगे It brings divine grace and peace in our mind वैसे तो बोला जाता है शिव जी बहुती छोटे चीजों में प्रसन्न हो जाते हैं, संतुष्ट हो जाते हैं और इस पूजा के लिए जादा सामगरी भी नहीं प्रयोग होता है बहुती easily आप इसे घर पे ही कर सकते हैं बस इतना ही है जब आप पूजा करे, अभिशेक करे, पुरे दिल से कीजे, पुरे भक्ती से कीजे ये रहा बेल पत्ता और मेरा छोटा सा आकुंदुफूल का माला ध्यान रखिए, दूद या दही पुष्टे समय, इंडेक्स फिंगर का प्रयोग ना करे रिंग फिंगर या मिडल फिंगर से इसे आप इस तरह से साफ कर सकते हैं अगर आपके घर पे चंदन और गंगा जल है, तो अभुष्या आप अभिशे करते समय, इसे प्रयोग कर सकते हैं ये है मेरा तीन साल का बेटा रितो, इसे वो हर चीज करनी होती है जो इसकी मम्मी कर रही हो तो इस बार बहुती शद्धा और भक्ती के साथ रितो ने भी शिवजी का अभिशे किया है मेरे साथ तो इसी प्रकार शिव अभिशेक संपूर्ण होने के प्रस्चात हम धूप लगाते हैं, अगर्वती लगाते हैं, दिया लगाते हैं, प्रे करते हैं और भगवान को प्रशाद चड़ाते हैं यहां मैंने 5 different types of fruits दिया है और मिठाई दिया है इसी के साथ आज का हमारा शिव पूजा समाप्त होता है, ओम नमस्षिवाई, हर हर महादेव आप सभी को फिर से शिवरात्री की हार्दिक सुभिच्छा आपको यह वीडियो कैसी लगी? प्लीज डू लेट मी नो थू कॉमेंट सेक्षिन अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज डू लाइक, शेर और सब्सक्राइब मैं चानल स्वाद बिंगॉल तिल दिन हैव गुड डे, टेक केर, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ